राम राम भाई सभी ने। सुबह की शुरुआत हम चाय के साथ करते हैं। यह है मेरा भाई राजू जो कि चाय भर रहा है और अभी इस चाय को हम पियेंगे, कैसे क्या लगती है चाय।
और भाई चाय बहुत ही अच्छी बनी है, चाय पीने का अलग ही मज़ा है सुबह सुबह गांव में।
और दोस्तों फिर सीधा हम अपनी बाइक लेकर सुबह सुबह कुएं की तरफ निकल पड़ते हैं, क्योंकि कुएं पर जाकर हमको अपनी भैंसों और गाय के लिए ये जो अपना गेहूं का खेत है इसमें से भूसा भरने का काम करना था। इसको शुक्ला भी बोलते हैं मालवी भाषा में। और फिर शुक्ला भरने के बाद हम घर आ गए। और घर आने के बाद मैंने वीडियो बनाया, क्योंकि सुबह इस प्रकार से गांव में सभी अपने अपने घर से बाहर से झाड़ू निकाल। और फिर मैं अपनी छत पर चला गया। मैंने सोचा आपको अपने खेत बताऊं। और ये कैमरा में आप देख ही सकते हो, जहां तक कैमरा जा रहा है वहां तक अपने ही खेत है गांव के आसपास। और आप गांव से हो या शहर से, कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि गांव में रहने का एक अलग ही मज़ा है गांव। अभी मैं भी छत पे आ गया हूँ और ये वाल घुमाने से अपनी टंकी में पानी जाने लगा है। और गांव में इस प्रकार से टंकी भरने का काम किया जाता है। ये देख ही सकते हो आप, टंकी में पानी आने लगा है, टंकी भी भरने वाली है अब। और उसके बाद आप यहाँ से हमारे खेत देख सकते हो। इस गाय के पीछे ये जितने भी खेत है ये अपने ही हैं। और अभी मैं मेरे सामने वाले घर पे हूँ और इस घर से मेरे पिछले दो घर भी काफ़ी अच्छी तरह से दिखते हैं। ये है हमारा घर और वो भी हमारा घर ही है। टंकी भरने के बाद मैं नीचे आया और नीचे आते ही मैंने घर में बहुत ही अच्छी चीज़ देखी और मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है शादी के कार्ड्स और गांव में ये आ जाते हैं तो फिर क्या चाहिए, जिमने का मज़ा ही मज़ा। और ये है हमारी सुबह सुबह की डाइट दोस्तों, इसको खाना काफ़ी अच्छा रहता है। अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों जैसे ही हमने डाइट ली तभी दादी जी तरबूज काटने का काम शुरू कर देते हैं और तरबूज खाने का हम सभी भाई मज़ा लेते हैं। ये अपना छोटा भाई नरेंद्र और फिर मैं भी तरबूज खाने लग जाता हूँ। तरबूज काफ़ी स्वादिष्ट था। और दोस्तों फिर हम लाइब्रेरी आ जाते हैं और लाइब्रेरी आने के बाद सीधा हम मनासा निकलते हैं, मनासा बाज़ार की तरफ, क्योंकि मेरे दोस्त के पेन ख़त्म हो गया था और उसके पेन लेने के लिए जाते हैं। और जैसे ही हम दुकान पे पहुंचते हैं और उसके सबसे पहले पेन लेने का काम करते हैं, क्योंकि पढ़ाई भी ज़रूरी है। और पेन लेने के बाद फिर हम पेट पूजा का काम करते हैं। और फिर मैं और मेरा दोस्त बस का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि बस में अपना आज लाइब्रेरी में एसी लगने वाला था, तो एसी आ रहा था, क्योंकि आजकल गर्मी भी ज़्यादा है। और फिर होता है इंतज़ार ख़त्म, क्योंकि बस आ जाती है और बस के ऊपर आप देख सकते हो एसी पड़े हैं, तो एसी लग जाएंगे लाइब्रेरी में तो बहुत ही मज़ा आएगा। और हमारे दोस्त इतने उतावले थे क्योंकि सीधा बस के ऊपर ही चढ़ गए एसी उतारने के लिए। और देख सकते हो कैसे एसी को उतार रहे हैं। ये जो मेरे पीछे बस खड़ी है इसके ऊपर सारे दोस्त चढ़ने लगे थे, तभी सर ने मना किया। और देख ही सकते हो आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो गई है। और फिर एसी को नीचे उतारा गया बस से और फिर एसी को लेकर सीधा हम लाइब्रेरी में पहुँच गए। सारे दोस्त इन एसी को उठाकर और एसी को हम लाइब्रेरी हॉल में लेकर जाते हैं। और एसी को देखकर बच्चे काफ़ी खुश थे, सभी बच्चों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी और बच्चे बोल रहे थे राम राम भाई सारा ने एसी आने की खुशी में।
और दोस्तों अगर आपको भी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। और आज के वीडियो की एंडिंग यहीं करते हैं। और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।